र नेपाली जन्ता का हक अधिकारलाई शुनिस्ची तुने गरी नेपाल को समिदान निर्माण गरेका छो यो नेपाल को समिदान अंतरगत सबय जाती, समुदाय, छेत्र, बर्ग, लिंग का जन्ताले आपनो बेक्तित्यकु विकास र र नितिक अधिकार को प्रियोग गर्दै यो देशको योड़ा स्वाविमानी नागरिक को रूप मा अगाडी बढ़ने प्रशस्त यसले सवला अफसर प्रदान गरेगुछ शंचार मा कुनिपनी बेवस्था, कुनिपनी शासन त्यों सत्पर्तिशत पुरुणु कुनिपनी शुदार को गुण्जायाश मुदैन बनने होई न त्यस्ता गुण्जायाश आमी का आपनी होनी शक्दसन भर्खराई नेपाल सरकार को तरफवाट सिके राउत रोहां को पार्टी संग इवड़ा स्वमती भयको आमीले थापायों रत्यसरी बिविन्न समुदा आलाई बारतामा लेवनु उन्हेर लाई देशको मुल्ब प्रभाहामा अगाडी बढ़ाउनु तेसको लागी प्रयास गरनु रामरु कुराओ स्वागते की कुराओ तरह मैले या भन्नु पर्चा नेपाली जन्ता बाट निर्वाचित यो सार्भम पर्त्निजी सभाको य प्रतिकूल रहे गाचन मा नेपाल को समिदान को धारा पांस परती संबध्य सभाई को ध्यान आकर्षित गरवना चान्चु धारा पांस को उपध्या धुई मा उल्लेग छा राष्ट हित प्रतिकूल को आचरंडर कारे संग ये कानुन बवंजम तर्णन निये होने चा हाम अले ना राष्टिय सवागिरा को बैठेक मा नाव आले आपना सहमती मा कताई पनी आफुले बिगत मा नेपाल राष्ट को विरुद्धमा ओकले का ती बीसरू फिरताली अमनर वाले कुनी सब्दपरियोगर्ण वायको चाहिना मत्यसकार नेपाल सरकारलाई के शुजाब दिन चाहां चुबने यस्मा वायका तुर्टिय अरुष्ण चैयोस रायोडा बक्तबे जारी गरेर नेपाल राष्ट को श्वादिनता अखंडता को विरुद्धमा वाले आस्मा भनेका कुराहरू फिर्तागरी का चन रा चंदरकांत राउत ले अबो प्रांत नेपाल को स देश भीत्र बश्वाश गर्न दीने चाहिए जस्तो अत्यांता आपत्ती जनक शब्द परेगुछा सम्मान ने स्वामग मोदै या संपुण कुरार मुब्याख्यागर्न गई रेकुछाई न मैले संच्यपमा मात्र यो भने यसको सासाते मा धारा छपन समिनान को धारा छ तर्फ बनी संब द्रशवाई को ध्यान आकर्शित गर्ण चाहां चू तेस्मा भने गुछा संगिये कानून बमुजिम सामाजिक सांस्क्रिप्तिक सम्रच्छन वा आर्थिक विकास का लागी विशेस सम्रचित वा श्वायत्त चेतर कायम गर्न सकीने चाहां हमेले स्वायत अब तेहां सुषाषन देने बनने कुरालाई एक ठामार आखरे हिरदा की अर्थ निसकिन चाहां हमेले चाहाई बिविन्न रादिक दॉल हरो लाई स्वामति माले ओ जो असंतुस्ट चन वाहमें दोंदको स्वामंदन गरों क्यको लागी तो क्यको लागी हो बने यो देश नेपाल को स्वाधिनता स्वामेल खांदेन माजन पाठी शांगा संबददचू यो पाठी ब्लया आजमनना जने सात दसक देखे अगाड़ी उठायको नेपाल को राष्टे सम्मान को जन्दचंघ तेली मेल खांदेन मने तेस्थ ता तुम्झे अरूलाई शच्चे एनु शाधयंतार श्रोतंटर ताको कुरालासी धेन मां अखिर नाग्रिक ताको शमयसादrire सबंद में आपोड केश्टी के अधिकारखार घानbnख़ प्राप्त करूं तरह हम्रों जस्तों देश मां विविन बहाना मां फेरी विदेशी और भित्रेयार कताई हम्रा तरही का दाजो बहारू देखी पाहड कामी संपड नेपाली नागरी अल्प मतमा नपरू वन्नी तरफ पनी हामेले ध्यंदीनु पर्छा मेले यो दूटा कुर आउडेर माका समर्थ करूले यो जनवा विमत मनेको जन्मसंग रनाही हो वनेवारली बारमार वन्नु बाचके सकारण यि समपन कुराहले नेपाल को समीधान उन्चार नेपाल को राष्टी स्वादिन तार श्वतन चतको भावना उन्चार सकारको थर्ववाट सचे योस और कुपक्त बेजारियोस रा नेपाली जनता मरेकु भामलाई हटाईयोस मने रमजूर्दार मांगरन चाहांचू धन्यवाद मानेशरी मिनेंडर रिजाल समय चाओ मिनट स्वामुख महोदे बख्रे शरकार ले चमय नामा करेका काम और को प्रतिवेदन अर्थमंत्राले ले बाहरे सार्वजीनिक करया अचाहा सरकार गठन होदा अर्थमंत्रजी प्रतिकोपनी बरोसा रदूई याई बंदा थूलो समर्थन बड़बने को सरकार सुनाव मा निके ठुल्ठुला चरकार नारा देरबने को सरकार पुरा गरला बने लाया थू के ताव गाड़ी बढ़ला बने लाया थू प्रतिवेदन मा अर्थमंत्री बंदूंचा क्रिशी उत्पादन उद्योग्षे मता भिस्तार परेटन आपरेटक आयगवन उर्जा आपूर्थी मा सुधार बीप्रेशन आपरवां प्रिदी राजस वस्तुली मा ब्रिदी रोपुजी अथुगत खर्चमा ब्रदी वहरा आर्थिक ब्रदीदार लक्षे को हारारी भूक्षा वने यह मद्दे क्रिशी उत्पादन यस वर्चा रामरभाचा तान को पादन मत्री नौ प्रतिशत विप्रिदी उने अनुमान चा अब हरेक बर्च कृषी को उत्पादन बढने घटने गराचा तेसे को आधार मा मत्रे अर्थ तंत्र उभलागे हो की वह पुनी ओए ना अगिलो बर्च को ब्रिदी तार वंदा सामान्य मत्रे परिवर्तन होला अनि कृषी उत्पादन को आधार वड़ बंदा तेवा नहां सुर्थ कुरा कैप बिने उदे ना उद्यक्ष मता अभिस्तार कती वायो काहीं देखा पर आशे ना परेठन को आगावन अगिलो बर्च यह अवदी मां 25 पृतिशत ले बढ़ा आतियो यो बर्च 24.8 ले बढ अगिल्यों पर्च पंडर प्रथिशत लेबाढ अख यह अपल्ट ने इक्तिश प्रथिशत ले बढ़ा चा अयाद बढ़ा हुनाले हामरो अर्थतंत्र मा आयात बड़ा अधारीत राजस्व जंडे करको एकचाउथाई तेसले गरदा राजस्व मा सामान्य सुधार्चा 21.26 बाचा 21.26 एसकारन कि आयात बड़े आयात बड़े र वेपार घाटा 15.32 बड़े पुयाचा हुआ भर्ण गर्ण मार्थातंत्र निप्रेशन आया आयाद रुपवोगत्य लूमल्यक सवर नवा थयो ऑद्यों यूबर्च अफेरियता आयाद थे चिअ एप्रेशन को आया आध रुपवोगत्य चप्रण वियो औन्न बाइर अर्थमंत्री जो अर्थतंत्र लाग कसरी पुराउन वहता है यहर ने काई आधार छेना बजेट संसोधन गर्दे उनुच पचासी प्रतिशत मत्रे खर्च गरन सकीने तेस्वाद्य अजब पुजीगत खर्चता सतरी प्रतिशत मत्रे यह तो डंका बजार आयको सरका अधिले सम्मा चालू खर्च पईतिश प्रतिशत भायो पुजीगत खर्च गर्च सत्रा पॉइंट साथ अगिलों भर्च यह वदी मां चौद पॉइंट पॉइंट तीन बाहते हो कती फरक परेते हो खासे फरक सेना इसरी ठुलो मत लेरा आयको सरकार जनता को अभी मत लेर बने अरुना लामा को गीदगा राकोते सरकार स्मयना बित्ता बषदिन बित्ता पहले चौमेना को अवधी हरने बने डिया नया बने को कम चैरक आद बने जवानी को कम चैतर कि अधिन पॉइंट पार्च दिन बित्त्यों अगाडी पर न शक्या सरकार अब यो भीशे बाय महिले अर्थ तंत्र में सुधार को ते कुने आलत देखा है न अईले बनी गंबीरता पुर्वक अर्थ तंत्र को काम गरना तैयार से बिपक्षे बनी सहय करना तैयार से कि जो का अतिरंजनका कुरा छोड़ो नेपाल को उन्नतिका लाइक काम गरों त्यों भनना चान्चू अब यो बायक और को अटा कुरा बख्खरे ग्रियमंत्री ले सीके राउच सम्झोता गरनू वो सरकार का प्रदानमंत्री अधक्षे समयत बसे रहा बुदा नमर्दूी मा आसंका उठ्याच सब्तावड़ पुनी प्रतिपक्षे बढ़बनी नेपाल को सम्झान ले भने जाई नेपाल अभिवाच्य हो बागलिक अखड़नता मा जन्मसंग्र होना सकते ना तेसमा जन्मसंग्र कराउने सममति वाच भनाना सीके राउच बन्नूंच सरकार ले यह स उमकन पाउदेन अनि सिकेर आउच सम्झोता गर्रे ग्रियमंत्री तो पेन को मसी नसुक्ते खेरी अनि बोल्नूंच संभिधान रे कानुन नमानने राजनितिक सक्ति होई नन मने रा सायद बीपलपरती गर्या होला हमी हिंसा अईले पनी बिरोध कर्षों हिंसा गलत हो ते क्न Kenneth Mohonin बोल्ट और आजा संंति प्रिक्रिया काम होरु बाकि सं ग्रियमंत्री जी प्रस्न गर्नद चाहन चुँ सांति प्रकिरा का बागी काम रहंदा रहंदै संभिधान र कानुन नवानने राजनेतिक सक्ति होई नन भन्नून चा कि के बन्नून चा ही जो मावाधी ससस्त बिद्रमा तपई सगे हिनने अरू बागी मानी सरू जो सांति प्रकिरा का पुरा कामरू बाकी होलान थी पूरा होलान मन्ने